नमस्कार हिमाचल अभीअभी.com से मैं दिव्या पेश हैं आज के मुख्य समाचार हिमाचल में पहली जून से नहीं चलेंगी प्राइविट बसें आपरेटरों ने खड़े की ये हाथ हिमाचल में आज साथ नए मामले आये सामने हिमाचल में कोरोना पॉजिटिव का आंकड़ा एक सुपचानवे पहुचा कौरंटाइन डेस्टिनेशन वाले बयान पर मुकेश और राठोर ने सीम जैराम को घेरा डीजीपी मरडी बोले तहसीलतार से नहीं डीसी से परमिट लेकर ही आएं बाहर से आने वाले लोग ठाने और एहमदाबाद से हुई हिमाचलियों की घरवापसी पठानकोट वा उना आई ट्रेने गगल एरपोर्ट पर कल से शुरू होँगी उडाने शुमला के लिए 30 चून तक करना होगा इंतजार मंडी में जमीन और पानी निकासी को लेकर भीडे दो परिवार जम कर बरसे टंडे कोरोना संकट के बीच संतोशकड में राख के धेर में बदली मजदूरों की जुगिया पांटा साहिब में मर्डर केस में संदिग दूवक ने जंगल में पेड से फंदा लगा कर की आत्म हत्या माजरा पुलिस ने जामनी वाला के जंगल में दी दबिश, शराब की चलती भटी पकड़ी अब समाचार विस्तार से हिमाचल प्रदेश में पहली जून से बसे चलाने के सरकार के निर्ने को नीजी बस ओपरेटरों ने मानने से इनकार कर दिया है यानि नीजी बस ओपरेटर पहली जून से बसे नहीं चलाएंगे इस बाबत आज नीजी बस ओपरेटर संग की एक बैठक वीडियो कॉन्फरेंसिंग की माध्यम से प्रदेश अध्यक्ष राजेश प्रराशर की अध्यक्षता में हुई बैठक में प्रदेश के सभी जिला की यूनियन ने भाग लिया और बैठक में ये तैय किया गया कि जब तक सरकार नीजी बस ओपरेटरों को बुला कर बातचीत नहीं करेगी तब तक प्रदेश में कोई भी नीजी बस नहीं चलेगी हिमाचल में आज अब तक कोरोना पॉजिटिव के साथ नए मामले सामने आये हैं इसमें बिलासपूर, चंबा, हमीरपूर, कांगडा, मंडी, सोलन और उना में अब तक एक-एक मामला सामने आया है वहीं दो कोरोना पॉजिटिव मरीज आस ठीक भी हुई हैं ये बिलासपूर के मरीज थे और मेडिकल कॉलिज नेर चौंक में भरती थे हिमाचल में कोरोना पॉजिटिव कांगडा 195 पहुँच गया है अब तक 63 लोग कोरोना से जंग जीत चुके हैं इसमें हिमाचल के बाहर इलाज करवाने गए सोलन के चार पॉजिटिव मरीज भी शामिल है अब तक 3 की मौत हुई है बिलासपूर जिला में 8 मामलों में से 4 एक्टिव केस बचे हैं 4 लोग ठीक हुए हैं चमबा में 14 मामलों में 3 एक्टिव केस हैं 11 लोग कोरोना से जंग जीते हैं हमीरपूर में 61 में से 5 एक्टिव केस हैं 5 मरीज ठीक हुए हैं और 1 की जान गई है कांगड़ाजिला में 50 में से 36 एक्टिव मामले हैं 13 लोग ठीक हुई हैं और 1 की मौत हुई है सीम जैराम चाकूर के हिमाचल में क्वारंटाइन डेस्टिनेशन के बयान पर नेता प्रतिपक्ष मुकेश यगनी होतरी ने पलट वार किया है उन्होंने कहा कि सीम जेराम छाकुर का हिमाचल को क्वारंटाइन सेंटर ओफ इंडिया बनाने का क्वाब सही नहीं है ये एक गैर जिमेदाराना और अनैतिक बयान है ये ठीक है कि हमाचल में परवत पहाड नदियां और कुद्रत के कई अजूबे हैं काफी लंबे समय से टूरिजम सेक्टर बंद पड़ा हुआ है लेकिन सीम चेराम ठाकुर का ये कहना कि जिने भी 14 दिन के क्वारंटाइन में रहने के लिए कहा है उनका हमाचल में स्वागत है किसी भी सूरत में सही नहीं है जिने क्वारंटाइन में रहने के लिए कहा गया है वे पहले अपना इलाज करवाएं स्वस्ते लोग किसी भी समय हिमाचल आ सकते हैं कौरंटाइन डेस्टिनेशन के लिए हिमाचल का चैन करना बिलकुल ही गलत है हिमाचल पुलिस के डीजीपी एहसार मरडी ने कहा कि बाहरी राज्यों से हिमाचल आने वाले कुछ लोग तहसीलदार आदिस से परमिट लेकर आ रहे हैं उन्होंने कहा कि बाहरी राज्यों से आने वालों को संबंधित डीसी से परमिट लेकर ही आना है हिमाचल में आकर क्वारंटाइन के आदेशों का कड़ाई से पालन करना होगा ये बात उन्होंने यहां जारी एक वीडियो संदेश में कही उन्होंने कहा कि हिमाचल में बाहरी राज्यों से आए लोगों के चलते कोरोना वायरिस के मामले बड़े हैं बाहरी राज्यों से आए अधिकतर लोग संस्थागत क्वारंटाइन में हैं। लोगों को भेवीत होने की जरूरत नहीं है। अब भी होम क्वारंटाइन के आदेशों की उलंगना की मामले सामने आ रही हैं। ऐसे लोगों पर सक्त कारवाई की जा रही है और आगे भी जारी रहेगी। उन्होंने काया कि हिमाचल में आने वाले समय में बारबर शॉप्स और सेलून आदी भी खुल जाएंगे। साथी बसे भी चल पड़ेंगी। लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग के मापदंडों का पालन करना होगा। पर पहुंची पठानकोट पहुंची च्रेन से कांगडाजिला के 245, हमिरपूर के 101, मंडी के 67, उना के 47, विलासपूर के 34, चमबा के 26, शिमला के 20, सोलन के 15, यात्रियों के अतिरिक्त सिर्मौर के 16, जबकि कुलू के 6 तथा किनौर के 3 लोगों को उनके गंतव्वे के लि इलासपूर से 23, उना से 47, सिर्मौर से 10, वो सोलन से 3 यात्री वापिस पहुंचे हैं, इन सभी को अपने अपने जिलो में इंस्टिटूशनल क्वारेंटाइन रहना होगा, अन्ने समाचार प्रेक के बाद श्रीबालाजी मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल कांगरा, जहां आपको एक ही चत के नीचे मिले बहतरीन चिकित सासु विधाएं, कार्डियोलोजी, लैप्रोस्कॉपिक, जनल सर्जरी, प्यूरो सर्जरी, और्थोपेडिक्स, पीडियाट्रिक, रेडियो डाइगनोस यूरोलोजी, गैस्ट्रोएंट्रोलोजी, ओफ्थेलमोलोजी, पैथोलोजी, मेडिसिन, अनस्थीसिया और डेंटल जैसी अत्याधुनिक और बहतरीन चिकित सासु विधाएं, 24 घंटे एमर्जेंसी सु विधा, नौबेट के साथ कुरिटिकल केर यूनिट, कार्डियक और डीफिब्रिलेटर्स, सेंट्रल उक्सीजन लाइन और वेंटिलेटर सु विधा, हिमाचुल प्रदेश के सबसे बड़े नीजी स्वास्ति सेवा प्रदाताओं में से एक, शिबालाजी मल्टी स्वास्तियालिटी हॉस्पिटल कांगणा, राष्टी स्वास्ति भीमा य संपर्क करें 9218411108 पर, शिबालाजी मल्टी स्वास्तियालिटी हॉस्पिटल कांगणा, राष्टी स्वास्ति भीमा प्रदेश के चलते दो महीने से गगल एरपोर्ट बंद है, बीते 21 मार्च से लॉकडाउन के चलते यहां बंद पड़ी विमान सेवाएं 25 मैं यानि कल स बताया कि सुब़ 11 बच कर 5 मिनट पर सपास जेट का विमान दिल्मी से उडान भरकर 12 बच कर 20 मिनट में गगल पहुँचेगा। राइट को स्लोट नहीं मिल पाया है वहीं भूंतर एरपोर्ट में उडानों की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं जल्दी यहां उडाने शुरू हो जाएंगी मंडी शेहर के साथ लगते सन्यारडी गाउं में आज सुबह दो परिवारों के बीच जमीन और पानी की निकासी को लेकर विवाद हो गया विवाद इतना गहरा गया कि दोनों पक्षों के बीच जम कर डंडो की बरसात हो गई इस मारपीट में दोनों पक्षों के दो लोगों को आंशिक चोटे आई हैं पुलिस ने दोनों की शिकायत पर क्रॉस F.I.R. दर्जकर के कारवाई शुरू कर दी है सन्यारडी निवासी मुरारी लाल और कुस्म के बीच जमीन और पानी की निकासी को लेकर विवाद चला हुआ है मुरारी लाल के अनुसार आज सुबह वे अपनी जमीन पर सफाई कर रहा था जिसका कुस्म और उसके परिवार वालों ने विरोध किया मुरारी लाल का कहना है कि जमीन उसकी है और दूसरों के घर से निकलने वाले गंदे पानी को उसकी जमीन पर खुले में फैंका जा रहा है इसी बात को लेकर दोनों के बीच विवाद शुरू हो गया कोरोना संकट के बीच पुलिस चौके संतोशकर के तहट स्वान अदी के किनारे स्थित आदा दरजन प्रवासी मजदूरों की जुग्यों में आग लग गई आग जनी की घड़ना में करीब 55,000 रुपे की नकती सहित जुग्यों के अंदर सारा समान जलकर राख हो गया वहीं 6 मुर्गे भी जिन्दा जल गए प्रवासी मजदूरों ने हैंड पंप के पाने की मदद से आग बुजाने का प्रयास किया लेकिन सारी मेहनत बेकार गई आग जनी में सभी के कपड़े बरतन, राशन, बैंक की कौपी, आधार काडव, अनिक आगजाद भी जलकर राख हो गए वहीं सुचना मिलने के बाद DRDA के अधिकारी मौके पर पहुँचे और प्रवासी मजदूरों को राशन दिया इसके अलावा पुलिस ने भी जान शुरू कर दी है, लेकिन अभी तक आग के लगने का कारण पता नहीं चल पाया है हत्या की केस में संदिक दियुवक ने जंगल में पेड से फंदा लगा कर आत्महत्या कर ली मुरितक की पहचान उमेश पुत्र कलूराम की रूप में हुई है उदर पुलिस ने शव कबजे मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है पुलिस मामले की जांच कर रही है जानकरी के अनुसार रवीवार 11 बजे पुलिस को सूचना मिली कि जंगल में एक युवक ने आत्महत्या कर ली है इसके बाद पुलिस तुरंट मौके पर पहुंची आत्महत्या का मामला बाया कुँआ के जंगल में पेश आया बताया जा रहा है कि मौत्या के एक मामले में संदिक्द था पुलिस युवक से इस वारदात को लेकर पूछ ताच भी कर रही थी याद रहे कि कुछ समय पहले पाउंटा साहिब के आई पिएच आफिस के बाहर चाकू से गोद कर एक रेक्ति की हत्या की गई थी इस मामले में युवक संदिक्द बताया जा रहा था पांटा साहिब उपमंडल के जामनी घाट के डीडा जंगल और डीडा खाला में माजरा पुलिस ने कच्ची शराब के अवैद कारोबार का परदा फाश किया है पुलिस ने यहां चलती भटी नश्ट की है इस दोरान पुलिस ने 20 लीटर कच्ची शराब और 200 लीटर कच्ची लाहन नश्ट कर दी मामले में पुलिस ने एक आरोपी को गिरफतार किया है जबकी एक मौके से फरार हो गया पुलिस ने डीडा खाला में भी 1000 लीटर कच्ची लाहन मौके पर नश्ट की जनकारी के नुसार रवीवर सुभा माजरा पुलिस ने जामने घाट के डीडा जंगल वर डीडा खाला में दविश्ती इस दोरान यहां पर एक शराब की नाजायस भट्टी चलती हुई पाई गई इसे यश्वंत निवासी जामना घाट चलाता हुआ पाया गया जिसे पुलिस ने पकड़ लिया जबकि एक अन्य आरोपी पुलिस को देख कर मौके से फरार हो गया पुलिस ने आरोपी की खिलाफ माजरा थाना में मामला दर्ज कर कारवाई शुरू करती है स्पी अजे कृष्ण शर्मा ने मामले की पुष्टी की है इसी के साथ आज की समाचार यहीं समाप्त होते हैं धर्निवात